निशाना साधा। और उसके बाद बात करेंगे बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी की, जिन्होंने कांग्रेस को आड़े हाथों लिया है। वहीं the Kerala story movie की भी बात होगी, जिसका कुछ लोग विरोध कर रहे हैं तो वहीं कुछ लोग समर्थन में उतर आए हैं। आज शाम सड़क हादसे में 3 मौत हो गई है, उसकी भी कहानी आपको बताएंगे, खबर बताएंगे, तो बने रहिएगा हमारे साथ। आज CM Gehlot एक बार फिर राजनीतिक संकट के समय का जिक्र कर रहे थे। केंद्रीय गृह मंत्री amit shah, केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत पर जोरदार निशाना साधा। धौलपुर में एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि amit shah, धर्मेंद्र प्रधान और गजेंद्र सिंह शेखावत सभी ने मिलकर षड्यंत्र किया, rajasthan में पैसे बांट दिए और अब पैसे वापस नहीं ले रहे हैं। मुझे चिंता लगी हुई है कि ये लोग विधायकों से पैसा वापस क्यों नहीं ले रहे हैं। उन्होंने आगे कहा, मैंने अपने विधायकों को बोल दिया है कि इन लोगों से जितना भी पैसा लिया है 10-20 करोड़ वो वापस कर दें, अगर खर्च कर भी दिया है तो भी बता दें, मैं एआईसीसी से दिलवा दूंगा।
शानदार प्रबंधन, शानदार इलाज हुआ rajasthan के अंदर। बाद में संकट आया हमारे ऊपर, ये amit shah जी, धर्मेंद्र प्रधान, ये आपका गजेंद्र शेखावत जो केंद्रीय मंत्री है, इन सब ने मिलकर षड्यंत्र किया, पैसे बांट दिए rajasthan के अंदर भी, पैसे वापस ले नहीं रहे वो लोग। मुझे चिंता लगी हुई है, पैसा क्यों नहीं ले रहे वो, वापस क्यों नहीं मांग रहे इनसे पैसा। मैंने यहाँ तक कह दिया हमारे एमएलए को, जिससे पैसा लिया है, मान लो 10 करोड़ लिया है, 20 करोड़ लिया, जो भी लिया है, कुछ खर्च कर दिया हो, वो खर्च किया पोर्शन मैं दे दूंगा, AICC दिलवा दूंगा उनको। वापस amit shah को 10 करोड़ दो, वापस 15 करोड़ दो, 15 करोड़ दो उसको, उसका पैसा मत रखो। उसका पैसा रखोगे हमेशा amit shah आपके दबाव बनाए रखे, वो गृह मंत्री भी है, वो धमकाएगा, डराएगा, जैसे वो गुजरात में धमकाता डराता है, महाराष्ट्र में धमका के धमका के शिवसेना के 2 टुकड़े कर दिए, 25 एमएलए को ले गया। बहुत खतरनाक खेल खेलते हैं amit shah गृह मंत्री। मैंने एमएलए को कहा है, तुमने गलती कर दी कोई बात नहीं, भूलो माफ करो, तुमने खर्च कर दिया करोड़ 2 करोड़ खर्च कर दिया, बता दीजिए मुझे, वो मैं खाना पूर्ति करूंगा अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष को क्या करके, उनका पहले वापस दो आप लोग। ये दबाव नहीं रहे, आप ईमानदारी से काम कर सको और मैं पूरा साथ दूंगा आपका।
और वहीं CM Gehlot के 2020 में मानेसर गए विधायकों पर दिए गए बयान पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी, बीजेपी विधायक दीप्ति माहेश्वरी और वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री कालीचरण सर्राफ ने पलटवार किया। उन्होंने कहा कि यह CM Gehlot की बौखलाहट है और अगर उन्हें पहले पता था तो उन पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई।
मुख्यमंत्री जी की बौखलाहट साफ दिख रही है।
कहीं न कहीं ये बौखलाहट का ही नतीजा है। Rajasthan का गृह मंत्री और मुख्यमंत्री कौन है? उनको पता है कि अगर किसी ने पैसा लिया है तो क्यों नहीं जब्त किया अभी तक, क्यों नहीं उसको गिरफ्तार किया? भारतीय जनता पार्टी कभी इस प्रकार के हथकंडों में नहीं आती।
मैं ये बोलना चाहूँगी कि मुख्यमंत्री जी ने जो बयान दिया है वो बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। जिस तरीके से उन्होंने बात बोली गई है, अपने घर की लड़ाई उनसे संभल नहीं रही है। दो खेमों में जो कांग्रेस बटी हुई है और जिस तरीके से हम देखते आ रहे हैं कि इस पूरे 4 साल गहलोत सरकार ने सिर्फ अपनी कुर्सी बचाने का काम किया, उसके अलावा कोई काम नहीं किया है। और अब क्योंकि अंतिम समय आ गया है और वो जानते हैं कि जनता अपना मन बना चुकी है, तो उस बात को किसी न किसी से घुमाकर वे चाहते हैं कि हम भारतीय जनता पार्टी पर उसका ढीकरा फोड़ें। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। जनता बहुत समझदार है। अगर आपको पता है कि आपके विधायकों ने पैसे लिए हैं तो सबसे पहले तो आप कार्रवाई अपने विधायकों पे करें कि उन्होंने किस किस ने पैसे लिए और कितना खर्चा किस तरीके से लिया।
देखिए, ashok gehlot बहुत वरिष्ठ नेता हैं Rajasthan के और हम उनका बड़ा सम्मान करते हैं, पर वो इस प्रकार की ओछी बात कहेंगे ये कल्पना से परे है। amit shah इस देश के लोकप्रिय गृह मंत्री हैं और वो किसी भी प्रकार से इस प्रकार के पैसों का लेन देन नहीं करते। ये ashok gehlot जी गलत आरोप लगा रहे हैं और होना तो ये चाहिए कि ashok gehlot जी जो ये कह रहे हैं कि मैं AICC से या मैं स्वयं यदि कोई पैसे लिए तो उसकी भरपाई कर दूंगा, तो मैं पूछना चाहता हूं कि ये पैसा कहां से लाएंगे?
और वहीं केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने भी सीएम के बयान पर पलटवार करते हुए ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि नंबर 1 के झूठे हैं गहलोत, इतने ही सच्चे हैं तो करोड़ों लेने वालों पर केस क्यों नहीं दर्ज कराया अब तक। ये कांग्रेस की अंदरूनी लड़ाई है जिसे जीतने के लिए गहलोत जी हर नाजायज तरीका इस्तेमाल कर रहे हैं। वो अपने विरोधी खेमे को गद्दार साबित करना चाहते हैं। तो गजेंद्र सिंह शेखावत का यह ट्वीट मुख्यमंत्री के आज के बयान के जवाब में। और वहीं नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने भी सीएम के बयान पर पलटवार करते हुए ट्वीट कर लिखा है कि सीएम गहलोत जी, आपने देश के माननीय गृह मंत्री जी को आरोपित करने की तोहमत उठाई है, तो कृपया यह भी बता ही दें कि सरकार भी आपकी, पुलिस पर नियंत्रण भी आपका, गृह मंत्री भी आप, आपकी नजरों में आए बिकाऊ विधायकों की सर्वाधिक जानकारी भी आपको, तो फिर देरी किस बात की? 2 साल गुजर जाने के बाद भी विधायकों की सूची जारी क्यों नहीं कर रहे? किन विधायकों को कितने करोड़ मिले और कितने खर्च हुए, इनका ब्यौरा भी आप लिए बैठे हैं। तो फिर तथाकथित बिकाऊ विधायकों के विरुद्ध पुलिस केस दर्ज करने में देरी क्यों?
बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी ने सिरोही में कांग्रेस के कर्नाटक में किए गए वायदों को लेकर हमला बोला है। उन्होंने कांग्रेस के घोषणा पत्र में बजरंग दल पर बैन के वादे को लेकर जमकर निशाना साधा। उन्होंने टिप्पणी करते हुए कहा कि विनाश काले विपरीत बुद्धि। साथ ही यह भी कहा कि जब कोई आतंकवादी मरता है तो कांग्रेस की आंखों में आंसू आते हैं और जब आतंकवादी को फांसी होती है तब फांसी की माफी की मांग करते हैं। बजरंग दल और पीएफआई संगठन से जोड़कर क्या साबित करना चाहते हैं?
विनाश काले विपरीत बुद्धि। आप पीएफआई की तुलना बजरंग दल से करेंगे जो आतंकवादी संगठन है, और यही अंतर बीजेपी और अन्य पार्टियों में दिखाई देता है। भारतीय जनता पार्टी टेररिज्म पर जीरो टॉलरेंस से काम करती है और आज कोई आतंकवादी मरता है तो इनकी आंखों में आंसू आते हैं, किसी को फांसी की सजा होती है तो उसके फांसी की माफी की मांग करते हैं। तो ये देश की जनता समझती है, प्रदेश की जनता समझती है।
इधर गृह मंत्री amit shah से पूनिया ने मुलाकात की है। amit shah से उपनेता प्रतिपक्ष सतीश पूनिया ने मुलाकात की है। कर्नाटक के दोडबल्लापुर में रोड शो करने पहुंचे थे amit shah. दोडबल्लापुर में सतीश पूनिया ने amit shah का अभिनंदन किया। रोड शो से पहले सतीश पूनिया ने आत्मीय भेंट की। CM Gehlot ने पिछले कई दिनों से Mehngai Rahat Camp का निरीक्षण किया है, लगातार कर भी रहे हैं और इसके साथ ही लाभार्थियों से भी बातचीत कर रहे हैं। और इसी क्रम में आज CM Gehlot धौलपुर के मरैना, करौली के मंडरायल और दौसा के गीजगढ़ पहुंचे और Mehngai Rahat Camp का अवलोकन किया। धौलपुर के मरैना में सीएम ने विकास कार्यों का शिलान्यास भी किया। इस दौरान पीसीसी चीफ डोटासरा, प्रभारी रंधावा समेत कई मंत्री मौजूद रहे। वहीं करौली के मंडरायल में सीएम ने दिव्यांगों की को स्कूटी वितरित की और दौसा के गीजगढ़ में भी Mehngai Rahat Camp का अवलोकन किया।
ERCP आप सबके लिए लाइफ लाइन है। अगर आप सब लोग मिलकर के साथ देंगे सरकार का, अगर हम चाहेंगे कि रोहित बोरा को मैं कह रहा था क्यों नहीं हमारे 13 जिले के साथी एक साथ में मार्च करे, रैली निकाले, प्रधानमंत्री जी पे दबाव पड़े कि हमें इसको राष्ट्रीय परियोजना घोषित करनी पड़ेगी। मैं मानता हूं कि जनता के दबाव के आगे लोकतंत्र में हम सबको झुकना पड़ता है, चाहे मुख्यमंत्री हो, चाहे प्रधानमंत्री हो, चाहे कोई मंत्री हो, कोई भी हो। सरकार की तरफ से जो फैसले किए गए हैं हिंदुस्तान के इतिहास में कभी नहीं हुए हैं, हिंदुस्तान में कहीं पे भी नहीं है। 25 लाख का बीमा स्वास्थ्य का, 25 लाख का, भगवान करे कोई बीमार पड़े ही नहीं और उनको महसूस भी नहीं होता है 25 लाख बीमा का क्या महत्व है। पर जिसके घर में बीमारी आती है, ऑपरेशन कराने पड़ते हैं, टेस्ट करने पड़ते हैं, MRI के, CT scan के, दवाएं खर्च करनी पड़ती है, तब मालूम पड़ता है कितना बड़ा खर्च होता है। और मुझे खुशी है, कहते गर्व है, 25 लाख का बीमा कर्मचारियों के लिए OPS के साथ में RGSS की स्कीम, ये एक इतिहास बन गई rajasthan के अंदर नहीं देश के अंदर। किस प्रकार से आज राइट टू हेल्थ, हमने स्वास्थ्य का अधिकार दे दिया आपको। BJP जो है, BJP कब्जा कर रही है कर्नाटक में, महाराष्ट्र के अंदर, मध्य प्रदेश में सरकार गिरा दी खरीद फरोख्त करके। आप कल्पना कीजिए, जब 10 करोड़ 20 करोड़ 25 करोड़ मिलेंगे, अच्छे अच्छे MLA बिक जाते हैं। किस प्रकार 3 सरकारें चली गई हिंदुस्तान के अंदर, लोकतंत्र की हत्या कर दी इन लोगों ने। इतने खतरनाक लोग ये लोग हैं।
सिरोही में the Kerala story movie पर नेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने भी बड़ा बयान दिया है। राजेंद्र राठौड़ ने the Kerala story film को rajasthan में टैक्स फ्री होने की मांग की। उन्होंने कहा कि rajasthan में टैक्स फ्री होनी चाहिए फिल्म, ये स्टोरी देश की स्टोरी है, इसको लेकर जरूर देखना चाहिए, मैं भी इसे देखने जाऊंगा।
धर्मांतरण को लेकर जिस प्रकार की शक्तियां सक्रिय है उसका सटीक चित्रण किया है। मध्य प्रदेश की सरकार ने उसे टैक्स फ्री किया, मैंने rajasthan की सरकार भी टैक्स फ्री करे। मैंने ये भी कहा कि मैं समय निकलते ही मेरे मित्रों के साथ इस फिल्म को देखूंगा और मैं समझता हूं कि कई फिल्में ऐसी आती है जो समाज का चित्रण करती है, तो इस प्रकार की फिल्में इस प्रकार के कुकृत्यों को रोकने का काम भी करती है, जनचेतना का काम भी करती है। इसलिए उसको उस राजनीतिक चश्मे से नहीं देखकर समाज के अंदर धर्मांतरण के बढ़ते हुए प्रभाव को और तेज करने में लगी हुई शक्तियों को का हास करने की दृष्टि से इस फिल्म को देखना चाहिए।
जोधपुर पुलिस कमिश्नरेट के उदय मंदिर थाना क्षेत्र में एक दलित युवक के साथ मारपीट कर उसे गला काट देने की धमकी देने का मामला सामने आया। दलित युवक ने the Kerala story film का व्हाट्सएप स्टेटस लगाया और उस पर लिखा था कि यह फिल्म बहुत अच्छी है और हर लड़की को यह फिल्म देखनी चाहिए ताकि वो धर्मांतरण की साजिश का शिकार ना बन पाए। इसके बाद 3 युवकों ने उसके साथ मारपीट कर डाली। दलित युवक का आरोप है कि इन युवकों ने उस पर मजहब को बदनाम करने का आरोप लगाते हुए गला काटने की धमकी तक दे दी। फिलहाल उदय मंदिर थाना पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
मेरे हिसाब से दुनिया की ये सारी लड़कियों को ये मूवी देखनी चाहिए ताकि वो अपनी बहन बेटियों को धर्मांतरण से बचा सके और अपनी जीवन की सुरक्षा कर सके। तो उतने में ही किसी ने मेरे स्टेटस सीन किया और कुछ लोग आए, मैं घर जा रहा था तब मुझे बुलाया गया बाहर कि अपनी स्टोरी दिखा। तो मैंने बोला कि मेरा मोबाइल घर पड़ा है। मैं मोबाइल चार्ज से लेकर आया बाहर, उनको स्टोरी दिखाई, बट मेरी ये स्टोरी इंग्लिश में लिखी हुई थी, ठीक है, पर उनको कुछ समझ में नहीं आया। उनको बस यही दिखा कि इंग्लिश में कुछ गलत ही लिखा हुआ होगा। उनको गलत फहमी के चक्कर में उन्होंने मेरे ऊपर हाथ वगैरह उठा लिया।
और वहीं इस मामले को लेकर बीजेपी सांसद राज्यवर्धन सिंह राठौड़ ने कांग्रेस पर निशाना साधा है और एक वीडियो ट्वीट कर कई सवाल उठाए हैं। राज्यवर्धन राठौड़ ने ट्वीट कर लिखा है कि दलित लड़के को इसलिए पीटा गया क्योंकि उसने एक फिल्म का व्हाट्सएप स्टेटस लगाया था। क्या rajasthan में फिल्म देखना अपराध हो गया है? क्या फिल्म का स्टेटस व्हाट्सएप पर लगाना अपराध हो गया है? यह तुष्टिकरण की राजनीति rajasthan की जनता बर्दाश्त नहीं करेगी।
कल एक वीडियो के माध्यम से मैंने आप सबसे आग्रह करा था कि एक फिल्म देखिए, दी केरल स्टोरी। ये फिल्म असलियत पर आधारित है और आतंक का एक नया रूप लव जिहाद को बेनकाब करती है। अगर हमारी बेटियां एक फिल्म को देखने से सुरक्षित रह सकती हैं तो हर समाज, हर धर्म के परिवारों को यह देखनी चाहिए। लेकिन आज एक बड़ा अजीब वाक्य सामने आया। जोधपुर के उदय मंदिर थाने में केस दर्ज है। कुछ विशेष समुदाय के लड़कों ने एक दलित लड़के को घर से बाहर निकाला और उसको इसलिए पीटा क्योंकि उसका व्हाट्सएप स्टेटस था दी केरल स्टोरी। तुष्टिकरण की राजनीति का यह उदाहरण, और उन लड़कों को सोचना चाहिए, उन विशेष समुदाय के लड़कों को सोचना चाहिए, उनकी इस हरकत से उनका पूरा समाज बदनाम हो रहा है। ऐसा कतई ना करें। आपका एक बार नाम दर्ज हो गया तो कोई ऊपर से आकर भी आपको नहीं बचा सकता। और यह तुष्टिकरण की राजनीति बंद होनी चाहिए। गृह मंत्री का क्षेत्र है, राज्य के मुख्यमंत्री का क्षेत्र है, उसके बावजूद भी इस तरह का मामला हो रहा है, इस पर तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए।
कांग्रेस की एआईसीसीसी सह प्रभारी अमृता धवन आज सीकर पहुंची और उन्होंने कार्यकर्ताओं के साथ संवाद किया। अमृता धवन का सीकर जिले में आगमन पर जगह जगह कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। इसके बाद उन्होंने एनएसयूआई के सम्मेलन में भी हिस्सा लिया और कार्यकर्ताओं को पार्टी के लिए दिन रात मेहनत करने की नसीहत दी। उन्होंने कहा कि एनएसयूआई राजनीति की पहली सीढ़ी है और यहीं से कार्यकर्ता पार्टी को मजबूत करने का काम करते हैं। इसके बाद उन्होंने कांग्रेस कार्यालय में कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के साथ संवाद किया और बातचीत की।
देखिए, सबसे पहले तो सीकर में आज मेरा कार्यक्रम है, क्योंकि एनएसयूआई का एक सम्मेलन था यहाँ पर, तो मैं आज इसमें उपस्थित हुई क्योंकि मैं खुद एनएसयूआई का प्रोडक्ट हूँ। कॉलेज की राजनीति से हम लोगों ने शुरुआत करी है और क्योंकि एनएसयूआई का जो स्टूडेंट है वो फर्स्ट टाइम वोटर है और वो पहली बार rajasthan के चुनाव में वोट करने जाएगा, तो नर्सरी है ये नए बच्चों की जो आने वाली राजनीति में अपनी छाप छोड़ेंगे। इसके बाद हम कार्यक्रम होगा, पार्टी की मीटिंग करेंगे, अलग-अलग नेताओं से मिलेंगे, पदाधिकारियों से मिलेंगे और चर्चा करेंगे।
मुख्यमंत्री ashok gehlot आज दौसा के गीजगढ़ पहुंचे। जैसे मुख्यमंत्री ashok gehlot कार्यक्रम स्थल से हेलीपैड पर जा रहे थे, इसी दौरान एक युवक जोर जोर से नारे लगाने लगा और रोने लगा, जिसके बाद मौके पर मौजूद पुलिसकर्मियों ने उस युवक को पुलिस की गाड़ी में बैठाकर थाने भिजवाया। जब युवक से बातचीत की गई तो पता चला कि वो करौली के गांव का रहने वाला है और उसके पिता पिछले 3 सालों से दुबई में गए हुए हैं और तब से ना लौटे हैं और ना ही उनका फोन आता है। ऐसे में अपने पिता की देश वापसी के लिए नेताओं से लेकर अफसरों के पास चक्कर काट रहा है, लेकिन उसे अभी कोई ठोस आश्वासन नहीं मिला है। आज भी युवक अमन बैरवा मुख्यमंत्री ashok gehlot से मिलने के लिए दौसा आया था ताकि वो अपने पिता की देश वापसी के लिए गुहार लगा सके, लेकिन सुरक्षाकर्मियों ने उसे मिलने नहीं दिया तो वो जोर जोर से रोने लगा।
मैं ना सबसे मिलने गया था, किरोड़ी से, किरोड़ी ने बोली काम करूंगा। करौली के जिला कलेक्टर से मिलने गया, करौली के जिला कलेक्टर के कर्मचारियों ने 40,000 रुपए लिए। टोडा भी में थानेदार बने सिंह और लाल सर का एजेंट है, उन्होंने हमसे 80,000 रुपए लिए। और मेरे पापा को 3 साल हो गए विदेश गए हुए, ना ही बात होती है ना ही कुछ होती, कुछ भी नहीं होती और कोई नहीं सुनता। मैं चाहता हूँ मेरे पापा यहाँ पे आए और ये बुलवाएंगे।
कौन से कहाँ गए हैं, कौन से विदेश गए,
दुबई गए हुए, अजमान होटल, रमादा होटल में माता सुला चूरपुरा का रहने वाला हूँ।
कौन से गांव के हो आप?
मेरा पोस्ट ऑफिस माता सुला लगता है।
नाम क्या है आपका?
मेरा नाम।
कोटा में खटीक समाज हाड़ौती संभाग का युवक युवती परिचय सम्मेलन और संभागीय कार्यकारिणी का शपथ ग्रहण और बालिका छात्रावास का शिलान्यास समारोह यूआईटी ऑडिटोरियम में संपन्न हुआ। समारोह में मुख्य अतिथि लोकसभा स्पीकर ओम बिरला थे। लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने कहा कि खटीक समाज का गौरवशाली इतिहास रहा है, जो हमेशा सामाजिक परिवर्तन का अग्रगामी बना है। वहीं विशिष्ट अतिथि सांसद मनोज राजौरिया और विधायक madan dilawar थे। इस अवसर पर 3 करोड़ की लागत से बनने वाले 3 मंजिला संत दुर्बलनाथ खटीक समाज बालिका छात्रावास का शिलान्यास किया गया।
ये परिवर्तन सबके सामूहिक प्रयासों से होता है। अगर हम एक बेटी को पढ़ाते हैं तो पूरा परिवार को पढ़ाते हैं, और इसीलिए आपने आज बहुत शुभ काम शुरू किया है। मुझे पता है कि चाहे फाइटर प्लेन हो, चाहे अंतरिक्ष हो, विज्ञान हो, टेक्नोलॉजी हो, उद्योग हो, व्यापार हो, प्रशासनिक सेवा के अधिकारी हो, तमाम क्षेत्रों के अंदर एक बहुत बड़ा परिवर्तन मैं देख रहा हूं।
और इधर टोंक के देवली में मालेड़ा के पास दूध से भरा टैंकर पलट गया है। टैंकर के नीचे दबने से 3 लोगों की मौत हो गई। मरने वालों में 2 महिलाएं भी शामिल हैं। सूचना के बाद मौके पर पुलिस पहुंची। टैंकर के नीचे दबे शवों को निकाला गया बाहर। वाहन को बचाने के चक्कर में बताया जा रहा है कि ये दूध से भरा टैंकर पलट गया।
राजसमंद के नाथद्वारा थाना पुलिस की बड़ी लापरवाही सामने आई है। पुलिस कस्टडी से हत्या का आरोपी फरार हो गया है। पुलिस ने अस्पताल में भर्ती किया था उसको, पुलिस की गाड़ी से कूद कर वो फरार हो गया है। पुलिस फरार आरोपी की तलाश में जुटी है। दौसा में अपहरण कर युवक से मारपीट का मामला सामने आया, जिसमें युवक का अपहरण करके बेरहमी से उसकी मारपीट की गई। कार सवार बदमाशों ने अगवा करके उसको मारा पीटा, सरियों और बिजली की केबल से उसको खूब मारा गया। पीड़ित ने थाने में केस दर्ज करवा दिया है। और जयपुर में एक शातिर ठग को सांगानेर थाना पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस गिरफ्त में आया सैयद शाह खावर अली नई दिल्ली का रहने वाला है और मैट्रिमोनियल वेबसाइट्स के जरिए हाई प्रोफाइल युवतियों से संपर्क कर शादी करने का झांसा देता है। इसके बाद उनसे मिलने के बहाने यौन शोषण और कीमती सामान चुराकर भाग निकलता है। जयपुर की रहने वाली एक युवती ने 6 मई को मुकदमा दर्ज करवाया था, जिसके बाद पुलिस पड़ताल में सामने आया है कि सैयद शाह पहले भी यौन शोषण और ठगी केस में गिरफ्तार हो चुका है। पाकिस्तान से होने वाली नशे की तस्करी करने वाले गैंग में शामिल तस्करों पर पुलिस मुख्यालय ने 50-50 हजार रुपए का इनाम घोषित किया है। इस संबंध में एडीजी क्राइम दिनेश एमएन ने आदेश जारी किया। दोनों इनामी तस्करों के खिलाफ श्री गंगानगर जिले के सूरतगढ़ थाने में एनडीपीएस एक्ट में केस दर्ज है। आदेशों के मुताबिक एडीजी दिनेश एमएन ने जैसलमेर में म्याजलार के रहने वाले गुलाब सिंह और जैसलमेर में खुड़ी के रहने वाले भगवान सिंह के बारे में सूचना देने वाले या उसे पकड़वाने में मदद करने वाले को 50-50 हजार रुपए का इनाम देने की घोषणा की है। इससे पहले दोनों आरोपियों पर 25-25 हजार रुपए का इनाम घोषित था, जिसे निरस्त कर अब इनाम की रकम बढ़ाकर 50,000 रुपए कर दी गई है। जयपुर में जयसिंहपुरा खोर इलाके में मरुधरा ग्रामीण विकास बैंक में लूट की वारदात करने वाले दोनों लुटेरे पुलिस की गिरफ्त में हैं। जयपुर में जमवारामगढ़ निवासी आरोपी सुभाष मीणा और आमेर निवासी गिर्राज मीणा को रिमांड पर लेकर पूछताछ की जा रही है। पुलिस ने बैंक लूट की इस वारदात का 2 दिन में ही खुलासा करके एक बदमाश को सीकर और दूसरे को आमेर से पकड़ा। Additional police commissioner Kailash Chandra Bishnoi के मुताबिक पूछताछ में खुलासा हुआ है कि दोनों लुटेरों ने बैंक लूट की वारदात को अंजाम देने के लिए यूट्यूब पर लूट और डकैती की कई वीडियो देखे, जिसमें ज्यादातर ऐसे वीडियो दिखे जिनमें फाइनेंस कंपनी के कलेक्शन एजेंट्स के साथ लूट की वारदात हुई हो।
दोनों आरोपियों ने YouTube पर कुछ अपने कलेक्शन एजेंट्स के साथ में जो लूट्स हुई थी पुराने, उनके जो वीडियो अपलोडेड थे, उन वीडियो को देख करके ये प्लानिंग बनाते हैं। बेसिकली मोटिवेशन भी वहीं से लिया इन्होंने, प्लानिंग भी वहीं से बनाई।
झुंझुनू के चिड़ावा और पिलानी कस्बे में 1 मई को दिन दहाड़े 10 से 12 मिनट में चोरी की दोनों ही वारदातों को पुलिस ने खुलासा कर दिया। ये दोनों वारदातें पंजाब के गैंग ने की थी, जो वारदात के बाद चूरू और हरियाणा होते हुए पंजाब चली गई, लेकिन पुलिस की टीमों ने लगातार 48 घंटे तक पीछा करते हुए आरोपियों को दबोच लिया है। मामले का खुलासा करते हुए चिड़ावा डीएसपी सुरेश शर्मा ने बताया कि 1 मई को चिड़ावा के विधायक नगर निवासी नरेश कटेवा ने मामला दर्ज कराया था कि वो अपने घर के ताला लगाकर अपनी पत्नी को लाने के लिए केवल 10 मिनट के लिए बाहर गया था। इतने ही में चोरों ने उसके घर से लाखों की नकदी और जेवरात पार कर लिए। कुछ इसी तरह की वारदात पिलानी कस्बे में हुई, जहां पर महज 12 मिनट में चोरी की वारदात की गई।
टीम द्वारा सीसीटीवी कैमराज से और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्निक से कार का पीछा करते हुए और राजगढ़ पहुंचे। वहां पर कार के बारे में एक महत्वपूर्ण सुराग मिला, जिससे टीम द्वारा लगातार 48 घंटे तक पंजाब में अपराधियों का पीछा किया गया और बठिंडा में जो है अपराधियों को दस्तयाब कर इनको गिरफ्तार किया गया।
प्रदेश की सरकार दशकों से नाइट टूरिज्म को लेकर प्रयास कर रही है, लेकिन आज तक नाइट टूरिज्म को बढ़ावा देने में पूरी तरह से कामयाब नहीं हो पाई है। पर्यटन विभाग की तरफ से रात्रि पर्यटन को कुछ कार्यक्रमों के जरिए सीमित कर दिया गया है, जिससे आज तक शहरवासी रात्रि पर्यटन का मजा सिर्फ गिने चुने कार्यक्रमों में ही उठा पाते हैं। पर्यटन विभाग के उपनिदेशक उपेंद्र सिंह शेखावत ने कहा कि नाइट टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए सरकार कार्यरत है। समय समय पर म्यूजिकल नाइट, मेले, नाइट मार्केट के आयोजन किए जाते हैं, जिससे कि टूरिस्ट रात में भी भ्रमण कर सकें और आनंद ले सकें। और अब सरकार कार्यक्रमों तक सीमित नहीं रहेगी।
देखिए, जयपुर शहर जो है आज यहाँ नाइट बाज़ार की बहुत डिमांड है, क्योंकि जब टूरिस्ट यहाँ आता है दिन में किले महल सब कुछ विजिट करता है, बट एक समय होता है उसके बाद में उसकी इच्छा होती है कि वो बाज़ार में जाए, घूमे फिरे, सब कुछ देखे, बट शायद जयपुर में इस चीज़ की कमी है। अगर नाइट बाज़ार होता है तो टूरिस्ट यहाँ और स्टे कर सकता है, ज़्यादा दिन रुक सकता है और अच्छे से जो है यहाँ इस जयपुर शहर को नाइट में, नाइट टूरिज़्म को अच्छे से विजिट कर सकता है। और ये शायद समय की डिमांड है और गवर्नमेंट को इस पर विचार करना चाहिए कि परमानेंट नाइट बाज़ार की शुरुआत की जाए।
और इसी के